Hey guys welcome to our channel Pranjal code और आज इस लेक्चर में Webdevelopment in Hindi के हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एंटिटीज़ के बारे में, HTML के एंटिटीज़ और Semantics tags के बारे में। तो बेसिकली दोस्तों ये समझते हैं, आइए देख के कि ये एंटिटीज़ होती क्या है, है ना। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन वेबसाइट हम लोगों के लिए होता है डब्ल्यू थ्री स्कूल। तो ये देखते हैं, reserve character in HTML must be replace with character entities, some character are reserve in HTML। तो देखो यार, बेसिकली मैं अच्छे से समझाता हूँ। देखो जैसे कीवर्ड्स हम लोग प्रोग्रामिंग में देखे हैं, है ना, जैसे इंग्लिश में भी कुछ कीवर्ड्स होते हैं, कम गो, और ऐसे भी सारे वर्ड्स का पर्टिकुलर मीनिंग होता है। तो देखो इसी तरीके से ना क्या होता है कि जब हम लोग ग्रेटर देन का साइन ले लेंगे या लेस देन का साइन ले लेंगे, हम जब प्रिंट कराएँगे तो हमका हमारा ना वो ना प्रिंट नहीं होता है। जैसे अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, अपने अपना वी एस कोड ऑन है, अपने वी एस कोड में कोड में दिखाता हूँ मैं। ये देखो मैं एच वन टैग लिया, यहाँ पे लिया मैं प्रांजल कोड, प्रांजल कोड। मैं इसके, आप लोगों को पता है यार, मैं फिर भी करके दिखा देता हूँ कि अपने को क्या मिलने वाला है। ये देखो, ये मेरे को मिल गया प्रांजल कोड। अब देखो मैं यहाँ पे अगर ग्रेटर देन का साइन ले लूँ यहाँ पे, तो देखो क्या होने वाला है, एरर आने वाला है। ये देखो कोड हट गया। भाई मैं तो ये, मैं ये नहीं चाहता था। या फिर मैं अगर चाहूँ कि स्पेस स्पेस स्पेस, मेरे को इतना स्पेस चाहिए प्रांजल और इसके बीच में, ठीक है, मेरे को स्ट्रेट लाइन का स्पेस चाहिए, तो मेरे को मिल चाहिए, मिलना चाहिए, ठीक है, मैं उसको हटा दिया। ये क्या, मैं, मेरे को मिला क्यों नहीं, मेरे को मिलना चाहिए था ना। तो ये देखो यही बातें हो जाती हैं। हमको अगर आ, कुछ ऐसा चीज़ चाहिए जो कि हमको जैसे प्रिंट, ये स्पेस को ही अगर हमको प्रिंट कराना है, है ना, तो हम HTML की एंटिटीज़ का मदद लेंगे। जैसे कि अभी देखो मैं और नीचे आता हूँ, ये देखो जैसे नॉन ब्रेकिंग स्पेस के लिए हम लोग एंटिटीज़ नेम में इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे अभी इसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे, फिर आप लोग देखिएगा हम लोग को स्पेस मिलेगा। तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ यहीं पे। देखो मैं एक और अच्छी चीज़ें बताऊंगा, ये देखो, और मैं और, और जा, और चाहता हूँ कि मेरे को और भी स्पेस मिले, मैं कराते जाता हूँ। मेरे को जितना ज़्यादा करूँगा उतना ज़्यादा मेरे को स्पेस मिलेगा। तो बेसिकली आप लोग समझ रहे हो, अगर अपने को स्पेस, अपने, अगर अपने को स्पेस चाहिए तो हम लोग and percent N B S P का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग चाहते हैं कि मैं अभी एक चीज़ और करके दिखाता हूँ, ठीक है, मैं इनको हटा देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं ये प्रिंट कराऊँ पैराग्राफ, ठीक है, तो अब देखते हैं क्या होता है। तो ये देखो दोस्तों, ये क्या हुआ, इसके नीचे आ गया, क्योंकि हम लोग पढ़े थे इनलाइन और ब्लॉक एलिमेंट के बारे में, तो बीच में क्या हुआ, एक ब्लॉक एलिमेंट आ गया पैराग्राफ। तो ये देखो ये ब्रेक हो गया, लेकिन मेरे को तो दोनों ग्रेटर देन और लेस देन साइन के बीच में मेरे को पी चाहिए था। अब उसको अगर मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ दोस्तों, तो देखो यहाँ पे सारे सिमेंटिक कोड्स लगे हुए हैं ग्रेटर देन के लिए। मैं इनको, इसको कॉपी करूँगा, मैं इसको कॉपी करूँगा और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करूँगा। मैं इसके बीच में पी लिखूँगा, पी लिखूँगा और देन मैं फिर से यहाँ पे आता हूँ और मैं फिर यहाँ पे एंड परसेंट जी टी को प्रिंट करूँगा और फिर देखना क्या होएगा। ये देखो दोस्तों, तो होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और भी अगर इसके बारे में जानना है, आपको प्रैक्टिकल करना है तो आप इस पे आइए। देखो यार, आप लोगों को लग रहा होगा कि यार ये आधा आधा चीज़ बता रहा है या फिर ये उड़ा क्यों दे रहा है इतना ज़्यादा। तो देखो मैं बता रहा हूँ, देखो चीज़ें ना ऑलरेडी हैं और ये सब चीज़ें ना, ये सब ये सब चीज़ें ना रटने वाली चीज़ें हैं। जैसे अभी हम इससे पहले फॉर्म पढ़े थे तो उसमें बहुत सारे ना इनपुट्स टैग थे और यार वो सब सारी चीज़ें ना रटने वाली थी। अगर आप ना जानना चाहते हो, आपको जब भी फॉर्म बनाना हो कुछ नहीं, आप गूगल पे सर्च मारना या फिर डब्ल्यू थ्री स्कूल पे आना, आपको मिल जाएगा यार, आपको कोड मिल जाएगा, आपको इनपुट टैग मिल जाएगा, अपने हिसाब से आप मॉडिफाई कर लेना, क्या दिक्कत है। तो जब चीज़ें ऑलरेडी बनी हुई हैं, है ना, तो हमको क्या होना चाहिए, हमको सिर्फ नॉलेज होना चाहिए कि भाई चीज़ें हैं, इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप फॉर्म भरते हो, फॉर्म देखना कि भाई आपको पता है चेक बॉक्स क्या होता है, आपको पता है रेडियो बटन क्या होता है। तो अगर नहीं भी पता होगा तो आना यहाँ पे और सर्च कर लेना, आप लोग को इनपुट, बहुत सारे इनपुट टैग मिल जाएंगे। अब क्योंकि अगर हम लोग सारे को कवर करने बैठे तो लिटरली आपको भी बोरियत मार देगा और सच में यार बहुत बोर हो जाता है। आप सब जानते हो कि यूट्यूब में ज़्यादा लंबा जब वीडियो होता है तो। तो होप कि आप लोग को एच टी एम एल की एंटिटीज़ थोड़ी समझ में आ गई होंगी। और भी अगर आप लोगों को यूज़ करना है तो आप यहाँ पे आ सकते हो, देख सकते हो। इतनी सारी होती हैं ये, इतनी सारी, अगर इतनी सारी बताने लग गया तो सिमेंटिक भी नहीं बता पाऊंगा मैं। तो आइए देखते हैं सिमेंटिक क्या होता है। तो मैं आप लोग को इसका तो मैं डायरेक्टली आप लोग को एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ कि ये सिमेंटिक था है क्या और ये हुआ मतलब क्यों है, वाई सिमेंटिक। तो देखो यार, जब ना हम लोग गूगल पे सर्च मारते हैं, जब हम लोग गूगल पे सर्च करते हैं आ, कोई भी, भी पेज को या फिर कोई भी वेबसाइट को, तो आ, क्या होता है ना कि आज अब क्या हो गया, एच टी एम एल फाइव आ गया है। इससे पहले जब एच टी एम एल फाइव नहीं था तब ये हेडर टैग, ये सिमेंटिक टैग में header tag, nav tag, section, aside, footer, बताऊंगा ये सब क्या होते हैं। तो ये सारे टैग नहीं थे। तो उस टाइम ना हम लोग क्या करते थे, डिवीज़न, स्पैन और ये सब जो मैंने आपको पहले बताया है उन्हीं सब का इस्तेमाल करके हम लोग डिवीज़न क्रिएट कर करके हम लोग अपना नेविगेशन बार से लेके हर चीज़ बना लिया करते थे। लेकिन होता क्या था, जब थोड़ा जब जो हम लोग का एस ई ओ होता है, है ना, जो सर्च, सर्च इंजन होता है हम लोग का, जो गूगल का, तो उसको ना कई सारे, जैसे अगर आप चाहते हो कि, अ, नेविगेशन बार ही मान लो ना, जैसे आप चाहते हो कि नेविगेशन बार आपके, अ, वेबसाइट में है, आप सर्च मारे नेविगेशन बार करके, तो या अगर डिवीजन टैग टैक्सी अगर नेविगेशन बार ले रहे हो, समरी ले रहे हो, डिटेल ले रहे हो, या फिर कोई भी सेक्शन क्रिएट करके कुछ भी आर्टिकल लिख रहे हो, तो यार थोड़ा ना मतलब बहुत ये अलग ही टॉपिक बन जाएगा। तो इतना समझो कि डिवीजन टैग की वजह से ना सेपरेट नहीं कर पाता है एस ई ओ, नहीं समझ पाता था, तो एक परफेक्ट रिजल्ट सर्च का नहीं मिल पाता था। तो उसके लिए ना मॉडिफिकेशन हुई, एच टी एम एल फाइव आया। एच टी एम एल फाइव में Semantics tags है कि अगर आपको कोई सेक्शन या आर्टिकल जैसा कुछ चाहिए तो आप ना आर्टिकल टैग का इस्तेमाल कर सकते हो। आपको सेक्शन क्रिएट करना है, आप सेक्शन टैग का इस्तेमाल कर सकते हो। आपको सबसे ऊपर में हेडिंग दिखाना है, आपको आप हेडर टैग का इस्तेमाल कर सकते हो। आपको नेविगेशन मेन्यू दिखाना है, नेविगेशन बार। और जैसे कि हम लोग सब जानते हैं फुटर जो हमको लास्ट में नहीं दिखता है कि प्राइवेट लिमिटेड और जो भी होता है यार, जो भी है ना, तो उसको वो फुटर में आता है। तो उस जैसे, अ, जैसे यही मान लो एड्रेस हो गया या फिर वेबसाइट का जो भी होता है लाइसेंस, वो सारे के सारे ना फुटर में शो किए जाते हैं ए साइड। तो होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा हो, समझ में आ चुका होगा कि सेमेंटिक क्यों यूज़ होता है, सेमेंटिक क्या है। तो देखो बेसिकली, अ, मैं अभी आप लोगों को अगर करके भी दिखाऊं तो सारे के सारे ना ये टैग सेम ही होते हैं यार। देखो मैं डिवीज़न टैग भी ले लिया, मैं डिव टैग ले रहा हूँ, सॉरी डिव टैग लिया, इसमें भी मैं लिखता हूँ एच वन टैग, पैराग्राफ लेके करता हूँ यार, पैराग्राफ ज़्यादा अच्छा रहेगा, प्रांजल कोड, ठीक है। मैं इसको ऐसे किया, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। देखना कुछ भी मतलब ना यार, कुछ भी मतलब ऐसा नहीं होगा कि अलग है। सेक्शन क्रिएट किया, इसमें पेस्ट कर दिया, देखना सेम टू सेम दिखेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस ये आप अपने लेवल पे जैसे बना रहे हो है ना, अपने पर्सनली बना रहे हो, ऐसे प्रैक्टिस कर रहे हो, तो इसका इस्तेमाल करना ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर आप प्रोफेशनल लेवल पे कर रहे हो तो इसकी इस प्रैक्टिस के साथ अगर सेक्शन कर बनाओ, फिर सेक्शन के अंदर डिवीज़न लो, तब आप लोगों को थोड़ा सा ना मतलब अच्छा होता है। ये देखो सारे के सारे, ये हमारा डिवीज़न का था, ये हमारा सेक्शन का, ये आर्टिकल का, सारे के सारे सेम है, कोई फ़र्क नहीं, सारे के सारे ब्लॉक लेवल एलिमेंट ही हैं। तो बेसिकली हम अगर हमको इसका इस्तेमाल करना है तो हम क्यों करेंगे, ताकि हमको सर्च इंजन पे आउटपुट एक अच्छे वे में दिखे। हम, हमारे जब भी हमारा वेबसाइट को जब गूगल सर्च करे तो उसको पटाख से मिल जाए, उसको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, सेपरेट करने में अलग अलग। क्योंकि यार आज के टाइम पे जो वर्ल्ड वाइड वेब है, है ना, इंटरनेट है, उसमें यार सैकड़ों वेबसाइट है यार, मतलब और सैकड़ों वेबसाइट हैं, है ना, जिसमें सेम सेम कंटेंट है। जैसे आपने बनाया बटरफ्लाई के ऊपर पे, तो कितनी सारी वेबसाइट्स होंगी ना जिन जो बटरफ्लाई के ऊपर अपना वेबसाइट बनाई होंगी, जो आर्टिकल लिखी होंगी। तो यार सेपरेट करने के लिए उनमें से, इसलिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं सेक्शन और आर्टिकल टैग का। तो होप दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा, आप लोग को प्रॉब्लम नहीं गया होगा। अगर जाता है तो यार आप बिल्कुल मैसेज करो, इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, आ, मेरे को गूगल कमेंट डाउन करो यार, सबसे अच्छा तो यही होगा। कमेंट में अपना फीडबैक दो, अपना रिव्यू दो कि क्या है, कैसा है, प्रॉब्लम जा रहा है, नहीं जा रहा है, अच्छा लग रहा है, कुछ नया सीखना है, बिल्कुल बताओ। आप लोग का फीडबैक दो यार, फीडबैक दोगे तो ही मज़ा आएगा मेरे को पढ़ाने में, मेरे को वीडियो बनाने में और आप लोग को पढ़ने में। तो होप दोस्तों लाइक करिएगा, सपोर्ट करिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।